एक साधु जंगल से गुजर रहा था, उसे रास्ते में एक डाकू मिल गया। उसने साधु से कहा, तुम्हारे पास जो कुछ भी है उसे मेरे हवाले कर दो, नहीं तो मैं तुम्हें मार डालूंगा। यह सुनकर साधु ने बड़ी विनम्रता से कहा, दे तो दूंगा, परंतु मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ, पहले उसका जवाब दो, उसके बाद सब कुछ ले लेना। डाकू ने कहा, क्या पूछना चाहते हो? साधु ने कहा, तुम लोगों को मारकर लूट लेते हो, यह पाप है। यह लूट का सामान तुम्हारे घर में कौन-कौन खाता है? डाकू ने कहा, मेरी माँ, पत्नी और बच्चे इस लूट के सामान में अपनी भूख मिटाते हैं। साधु ने कहा, घर जाओ और पूछकर आओ कि यह पाप जो तुम कर रहे हो इसमें तुम्हारे साथ कौन-कौन सहभागी होगा। साधु की बात सुनकर डाकू घर गया। परिवार के सदस्यों से पूछा तो सबने कह दिया, हम तुम्हारे पाप के भागी क्यों बने, हमारा भरण पोषण करना तो तुम्हारा कर्तव्य है। यह पाप तुम अकेले ही भोगो, हम तुम्हारे साथ नहीं हैं। डाकू परिवार वालों की बात सुनकर साधु के पास गया और उन्हें सारी बात बताकर उनके पैर पकड़कर रोने लगा। साधु ने उसे उठाया और समझाते हुए कहा, पाप कर्म से बचो, भगवान की शरण में आ जाओ, तुम्हारा कल्याण होगा। यह सुनकर डाकू की समझ में सब कुछ आ गया। उसी दिन से उसने पाप कर्म छोड़ दिया और भगवान का ध्यान करने लगा।